दोस्तो यू तो आपने ऐसे कई सारे सापों के बारे में सुना होगा जो की बहुत जहरीले और खतरनाक होते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं दुनिया में एक ऐसी मचली भी है जो की सापों से भी ज्यादा खतरनाक और जहरीली है जी हाँ दरसल इस मचली का नाम पफरफिस है जिसके अंदर साइनाइड से भी 1500 गुना जादा जहरीला जहर टेटरोडोटॉक्सिन पाया जाता है लेकिन के आपको पता है इतनी जहरीली मचली होने के बावजूद भी पफर्फिस को जपान में एक स्वाधिस्ट भोजन के तौर पर खाया जाता है दरसल आपको ये बात जानकर हैरानी होगी कि पफर्फिस किसी आम इंसान द्वारा बनाये जाने वाला आम भोजन नहीं है बलकि इसे बनाने वाले सेफ्स को खास तरह की ट्रेनिंग दी जाती है जिसमें उन पार्ट्स को हटाना होता है जिसमें टेट्रोडोटॉक्सिन पाया जाता है उसके बाद उन्हें एक एक्जाम की प्रकडिया से भी गुजरना पड़ता है तब ही इसके बाद जाकर उन इसको पफर्फिस को बनाने के लिए लीगली लाइसेंस मिलता है क्योंकि अगर इस डेस को बनाने में जरा से भी गलती हुई तो इसे खाने वाला इंसान अपनी जान भी गवा सकता है